वेलकम टू माई चैनल नेटिंग स्टूडियो आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा और सुंदर सा ये बोडर का डिजाइन लेके आई हो इस डिजाइन को आप लेडिज हाफ जाकेट में लेडिज कार्डिगन में बेबी फ्रोग में टोप में किसी में भी आप डालिए उसी में ये बहुत ही सुंदर डिजाइन बन के आएगा देखे फ्रेंट्स जितना देखने में सुंदर है बनाने में उतना ही आसान है इस डिजाइन को बनाने के लिए हम 16 के मल्टिपल में फंदे लेके और 3 फंदे प्लस कर लेगे तो हमारा ये डिजाइन सही से अर्जेस हो जाएगा तो चलिए तो फ्रेंड्स अभा इस डिजाइन को बनाना शुरू करते हैं डिजाइन बनाने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक शानत आ अर्फर आणारें नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब को बनाना शुरू करेंगे तो दीखे फ्रेंड्स पहला फंदा है हमारा यह यहां पर एज टीच है इसको सीधा बुल लेंगे फिर यह दूसरे फंदे को लेंगे इसको ऐसे पलट लेंगे और दो का एक ऐसे बना देंगे दो का एक बनाएंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे बनाएंगे एक दो फिर धागा पिछे करेंगे एक फंदा शीधा बनाएंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे बनाएंगे फिर धागा पिछे करेंगे एक फंदा सीधा बनाएंगे सीधा फंदा बनाने के बाद धागा आगे करेंगे और जो ये फंदा है इस फंदे के दोनों तरफ जाली डालेंगे एक जाली डल गई फिर धागा आगे करेंगे फिर से इस फंदे को सीधा बनादेंगे जाली डालते हुए तो देखेए फ्रेंड्स इस फंदे के हमारे दोनों तर्प जाले डल गई फंदे यहाँ पर बढ़ गई यहाँ साइड में एक फंदा गटा था जो यहाँ पर बढ़ गया अब धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे उल्टे धागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा फिर धागा अपनी तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे अब धागा पीछे करेंगे अब जो ये हमारे तीन फंदे हैं इन तीन का हमने एक फंदा बनाना है तो यहाँ पे इस सेकंड फंदे को और फर्स्ट को लेके ऐसे निडल में उतार लेंगे फिर इस फर्स्ट फंदे को बीच में कर लेंगे और बीच वाले को आगे कर लेंगे ऐसे और अब इनका तीन फंदों का एक फंदा बना देंगे तीन का एक बनाएंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे उल्टे धागा पीछे करेंगे फिर से एक फंदा सीधा फिर धागा अपनी तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे फिर धागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा अब फिर यहाँ पे इस फंदेंगे दोनो तरफ जाली डालेंगे धागा आगे करेंगे एक जाली डल गई फिर धागा आगे करेंगे फिर से जाली डालेंगे सीधा फंदा बना देंगे फिर धागा आगे करेंगे फिर से दो फंदे उल्टे फिर धागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा फिर धागा अपनी तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे एक, दो, फिर धागा पीछे करेंगे, जैसे हमने स्टार्टिंग में किया था, दो का एक, ऐसे ही, अब यहाँ पे फंदे को पल्टेंगे नहीं, ऐसे ही दो का एक करेंगे, धागा पीछे ही रखेंगे, लास्ट का फंदा, एज टिछ है, इसको सीधा ही बुन लेंगे, देख जाले डालेंगे फन्दे के तोनों तरफ डल जाएंगे फिर एक फन्दा सीधा और फिर दो उल्टे एक सीधा दो उल्टे तो देखे फ्रेंड्स यहां तक हमारा यह रिपीटिशन ऐसे ही चलता रहेगा फंदों का इन्ही फंदों को हम बार-बार रिपीट करते जाएंगे यह हमारी यहां तक 16 फंदे बन जाएंगे अब हम आएंगे बैक साइड में सेकेंड रो में देखें फ्रेंट्स ध्यान दीजिएगा यहां पर जो फंदा जैसे दिखाई देगा उसको वैसा ही बनाते जाएंगे तो दो फंदे उल्टे धागा पिछे करेंगे और यह दो फंदे सेदे धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा धागा पिछे करेंगे दो फंदे फिर सेदे बैक साइड में सभी सलाईया ऐसे ही हमारी बनती जाएंगे जो फंदा जैसा दिखाई देगा उसको वैसा बनाएंगे अब जो यह जाली से बड़े फंद से दो फंदे सीधे धागा अपनी तरफ करेंगे फिर से यह उल्टा फंदा फिर धागा पिछे करेंगे दो फंदे फिर सीधे धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा यह हमारा जो सीधी तरफ से तीन का एक है वो यहां से उल्टा बनेगा धागा पिछे करेंगे हमारा उल्टा बनेगा जो उल्टा फंदा था वो यहां से सीधा बन जाएगा अब फिर यह सीधा फंदा जो यहां से उल्टा जाली वाला वे उल्टा दो यह तीन और चार और पांच पांच फंदे यहां पे हमारे उल्टे आ गए दागा पिछे करेंगे और फिर से दो फंद सीधे δhaghah अपनी तरफ करेंगे एक फंधा उल्टा धागा पीछे करेंगे फिर से दो फंधे सीधे धागा अपनी तरफ करेंगे और फिर से दो फंदे उल्टे देखे फ्रेंट्स बैक साइड से जब भी हम सलाया मनाएंगे तो जो फंदा जैसा दिखाई देगा उसको वैसा ही बनाते जाएंगे जो फंदा यहां से सीधा है वो बैक साइड से उल्टा बनेगा जो बैक स दागे को पिछे रखेंगे, यह सीधा फंदा, उल्टा फंदा, इसीधे फंदे को ऐसे लेंगे और पलट लेंगे ऐसे, और यहाँ पर दो का एक बना देंगे, देखें फ्रेंट्स, जो फंदा हमारा यहाँ पे गड़ता है, यहाँ जाले डलके फंदा बढ़ जाता है, पीछे करेंगे, अब हमने जो यहाँ से जाली डाली थी, एक फंदा सीधा, जाली, सीधा, जाली, फिर सीधा, तो हमारी यहाँ पे दो जाली थी, तीन फंदे सीधे थी, तो हम फर्स्ट फंदे को यहाँ पर सीधा ही बना देंगे, ऐसे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, और इस फंदे पे जाली डाल देंगे अब फिर धागा आगे करेंगे अब ये एक फंदा सीधा है आगे जाली वाला है तो इन दो फंदों को जाली डालते हुए दो का एक कर देंगे ऐसे जो फंदा यहाँ पे गटा है वो साथ में जाली डलके बढ़ गया फिर धागा आगे करेंगे और एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ करेंगे अब फिर जो ये उल्टे फंदे हैं उल्टे बनाएंगे धागा पीछे करेंगे सीधा फंदा सीधा बनाएंगे धागा अपनी तरफ करेंगे और एक फंदा उल्टा धागा पीछे अब यहां पर हमने तीन का एक करना आतो इन फंदों को इस सैकिंड फंदे को लेंगे और फर्स्ट को इनको ऐसे नीडल पर ले लेंगे फिर ये बीच वाले फंदे को आगे ले आएंगे ऐसे और इनका तेनका एक बना देंगे ऐसे ऐसे धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे करेंगे फिर से एक सीधा फिर धागा अपनी तरफ करेंगे दो फंदे फिर उल्टे अब फिर हमारा वही जाली वाले डिजा यहां पे जो जाली का फंदा है इसको सिंगल ही बनाना है हमने हर बार इसको सीधा बनाएंगे ऐसे अब जाली आगे डालते हुए इन दो का एक करेंगे जो सेंटर का फंदा है सीधा और इसके आगे जाली वाला इन दो का एक करेंगे ऐसे फिर धागा आगे करेंगे और ये फंदा सीधा फिर धागा अपनी तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे धागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे करेंगे अब फिर यहां पे दो का एक करना तो एक उल्टा एक सीधा इसको आगे की तरब से ही फंदे को पल्टेंगे नहीं दो का एक कर देंगे लास्ट का फंदा सीधा यह हमारी थरड रोबन के कंप्लेट हुई डिजाइन भी हमारा नजर आने लगा अब आएंगे हम फोर्थ रोबन फोर्थ रोब को देखें फ्रैंड फिर से ऐसे ही ब उल्टे बनते जाएंगे तो दो फंदे उल्टे दागा पीछे एक सीधा दागा आगे एक उल्टा धागा पीछे दो सीधे दागा आपनी तरफ अब यहां पी यह उल्टे जाली शी बड़े फंदे भी दो तीन चार पांच चे शाथ यह हमारे साथ फंदे उल्टे दागा पीछे दो फंदे सीधे दागा अपनी तरफ फिर से एक फंदा उल्टा धागा पीछे एक फंदा सीधा दागा अपनी तरफ एक फंदा फिर उल्टा फिर दागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा दागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा दागा पीछे करेंगे फिर से दो फंदे सीधे देखे फ्रैंस बैक साइड से तो जो फंदा जैसा दिखाई देगा उसको वैसा ही बनाते जाएगा, कोई मुश्किल नहीं है, यह बहुत ही आसान डिजाइन है, यह डिजाइन हमारा 12 सलयों में बनके कम्प्लीट हो जाता और बहुत ही प्यारा सा जिक जैक का और स्केलब गोटर बोलते हैं, जिसको वो डिजाइन हमारा बनके आ जाएगा, आप इसको कार्डि डिजाइन बनके आता है, अब आ गई हम सीधी तरफ पांच में सलाई पर, तो देखे फ्रेंड्स ध्यान दिजिएगा, बहुत ही आसान है, अब फिर यह दो का एक करना तो एक सीधा है, एक उल्टा है, सीधे फंदे को लेंगे, ऐसे पलट लेंगे, और इसका दो का एक कर देंगे, फिर यह दो सीधा है, इसको सीधा बनाएंगे, अब आगे उल्टे फंदे हैं, तो इनको उल्टा बना देंगे, धागा पीछे करेंगे, अब फिर हमारा जाले वाला प्रोसेजर आ गया, तो सीधे फंदे को सीधा ही बना लेंगे, अब धागा आगे करेंगे, और ये जो जाली का फंदा है इस पे जाली डालते हुए इस फंदे को सीधा बना देंगे फिर धागा आगे करेंगे अब ये फंदा सीधा और ये एक जाली का इसका दो का एक जाली डालते हुए कर देंगे दागा आगे करेंगे फिर से दो का एक करेंगे एक जाली का एक सीधा इनका दो का एक करेंगे दागा अपनी तरफ करेंगे लास्ट का फंदा सीधा जाली डालते हुए दागा अपनी तरफ फिर से दो फंदे उल्टे धागा पीछे एक फंदा सीधा देखें फ्रेंड्स अब फिर हमने तीन का एक करना तो दोनों साइड में हमारे उल्टे फंदे हैं बीच में सेंटर का सीधा है तो पहले सीधे फंदे को लेंगे फिर उल्टे को ऐसे लेकी इनको उतार लेंगे और इस नीडल पे वापिस डाल देंगे तो हमारा बीच वाला फंदा है जो आगे की साइड आ जाएगा तो तीन का एक करेंगे तब हमारी ये जो बीच में बनेगी ये फली ये बहुत ही सुन्दर बन के आएगी असे दागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे फिर उल्टे फिर वही जाली वाला प्रोसेजर आ गया तो इसको सीधा बनाएंगे फंदे को दागा अपनी तरफ करेंगे जाली डालते वे सीधा एक फंदा बनाएंगे सिंगल दागा आगे करेंगे, अब आगे दो फंदे बनाएंगे, दो का एक, एक सीधा, एक जाली का, तो आगे की तरफ से दो का एक कर देंगे, फिर दागा आगे करेंगे, फिर से दो का एक करेंगे, जाली डालते हुए, फिर दागा आगे करेंगे, जाली डालते हुए, इस फंदे को सीधा बना देंगे अब धागा अपनी तरफ करेंगे और एक फंदा उल्टा धागा पीछे करेंगे एक सीधा एक उल्टा इनका दो का एक बना देंगे आशे सोरी दागा आगे करेंगे दो फंदे उल्टे दागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा अब जो ये एक उल्टा है एक सीधा इनका दो का एक करेंगे आगे की तरफ से लास्ट का फंदा सीधा देखे फ्रेंट्स पांच में सलाई बनके कम्प्लिट हुए डिजाइन हमारा नजराने लगा अब फिर आ गई हम बैक साइड में फिर से जो फंदा जैसा दिखाई देगा उसको ऐसे ही बनाते हुए हम इस पूरी रो को कम्प्लिट कर लेंगे दागा अपनी तरफ यह जाली से बड़े हुए सभी फंदे उल्टे दागा पीछे अब यह दो फंदे सीधे दागा अपनी तरफ फिर यह फंदा उल्टा फिर आगे भी उल्टा फंदा है जो तीन का एक है इसके साथ वाला वी उल्टा है फिर दागा पीछे करेंगे और फिर दो फंदे सीधे दागा अपनी तरफ यह जाली से बड़े सभी फंदे उल्टे बन जाएंगे देखे फ्रेंड्स बनाना बहुत ही आसान है थोड़ा सा आप इसमें ध्यान लगाएगा बहुत ही जल्दी बनके आता है बहुत सुंदर लगता है बनाने के बाद दागा पीछे करेंगे फिर दो फंदे सीधे दागा अपने तरफ फिर से एक फंदा यह तीन फंदे उल्टे लाष्ट के अब आ गई हम सीधी तरफ देके फ्रेंड्स फिर से वैसे ही करना है अने यह फंदा सीधा आगे जो यह फंदा लेंगे ऐसे पल्टेंगे दोनु सीधे फंदे हैं इन दो का एक कर देंगे ऐसे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और यह फंदा उल्टा यह आगे वाला पी उल्टा धागा पीछे करेंगे जाली वाला प्रोसेजर आ गया तो इस पहले फंदे को सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फर्स्ट फंदे पे सिंगल जाली डालेंगे, ऐसे यहाँ पे सिंगल फंदा बनाएंगे, फिर धागा आगे करके सबी फंदों को दो का एक करते जाएंगे, एक सीधा और एक जाली वाला जाली डा अब धागा आगे करेंगे लास्ट का फंदा सीधा है इसको ऐसे ही बना देंगे धागा अपनी तरफ फिर से दो फंदे उल्टे धागा पीछे अब फिर हमने यहां पे तीन का एक करना है तो अब हमारे यहां पे तीनों फंदे सीधे हैं तो सेकेंड फंदे को और फस्ट को ल तेन का एक बना लेंगे ऐसे, तेन का एक बनाएंगे, फिर धागा अपने तरफ करेंगे, और ये दो फंदे उल्टे, धागा पिछे करेंगे, फिर से जाली वाला हमारा डिजाइन आ गया, पहला फंदा हम सीधा ही बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, जो ये फर्स्ट जाली है, इसको हम सिंगल ही बनाएंगे जाली डालते हुए, जाली का फंदा जो धागा अपनी तरफ करेंगे, अब सभी फंदों को दो का एक बनाएंगे, शिरफ आपने यही ध्यान रखना कि जो सीधे फंदे के साथ में फंदा है उसको single ही बनाएंगे जाली डालते हुए आगे सबी फंदे हमारे 2 का एक बन जाएंगे तो हमारा जाली वाला पैटर्न अच्छे से बनके आ जाएगा फिर से 2 का 1 करेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे एक फंदा ये एक ये दो उल्टे धागा पीछे अब फिर दो का एक करेंगे दोनों फंदे सीधे हैं तो आगे की तरफ से दो का एक करेंगे लास्ट का फंदा फिर सीधा देखे फ्रेंट्स ऐसे हमारा ये डिजै अब आ गए हम सीधी तरफ फिर से ये फंदा एच की छे सीधा बनाएंगे और इस सीधे फंदे को लेके ऐसे पल्टेंगे ऐसे दो का एक करेंगे दो का एक करेंगे फिर धागा आगे करेंगे अब एक फंदा ओल्टा फिर जाले वाला प्रोसीजर आ गया तो इस फंदे को सीधा बनाएंगे धागा अपनी तरफ करेंगे सिर्फ यहाँ पे ही आपने जाले डालते हुए ध्यान रखना है कि जो पहला फंदा जाले से बड़ा हुआ है इस फंदे को हर सलाई में हम यहाँ पे सीधा ही सिंगल फंदा बनाएंगे ऐसे जाले डालते हुए यहाँ पे दो का एक नहीं करेंगे आगे सभी फंदों को दो का एक करते जाएंगे जाली डालेंगे और दो का एक करेंगे फिर जाली डालेंगे फिर से दो का एक करेंगे फिर जाली डालेंगे फिर से दो का एक करेंगे जाली से हमारे यहां पे फंदे बढ़ते जाते हैं और साय जो यह बीच में है तीन काई कि यहां पे फंदे गठते जाते हैं फिर से दो का एक करेंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे ये प्लास्ट में फिर हमारा एक फंदा बच जाएगा इस पर फिर जाले डालते हैं इसको सिधा बना देंगे धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे करेंगे अब फिर ये तीन का एक करना दोलों साइड में उल्टे फंदे हैं, बीच में सीधा, तो पहले बीच वाले फंदे में सलाइड डालेंगे, फिर फर्स्ट में, ऐसे इनको चेंज कर लेंगे, बीच का फंदा इसको आगे की साइड ले आएंगे, ऐसे, और इनका तीन का एक करेंगे, ऐसे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा धागा पिछे करेंगे ये फंदा सेधा धागा अपनी तरफ करेंगे इस फंदे पर सिंगल बनाएंगे जाली डालेंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे एक सीधा एक जाली का इनका दो का एक करेंगे फिर धागा अपनी तरफ करेंगे एक सीधा एक जाली का इनका दो का एक बना देंगे जाली डालते हुए फिर धागा आगे करेंगे एक सीधा एक जाली का ऐसे फिर धागा आगे करेंगे एक सीधा एक जाली का इन सबी फंदों को जाले डालते वे दो का एक बनाते जाएंगे फिर धागा आगे करेंगे ये फंदा सीधा है इसको सीधा ही बना देंगे जाले डालते वे धागा आपनी तरफ करेंगे एक फंदा उल्टा धागा पीछे करेंगे अब ये एक उल्टा एक सीधा इनका दो का एक करेंगे ऐसे हैं लास्ट का फंदा फिर सीधा देखे फ्रेंट्स यहां पे हमारा बीच में तीन का एक होता है लास्ट में हमारा दो का एक होता है अगर जो आपके प्रोजेक्ट में ज्यादा फंदे हैं आप आगे बनाते जाएंगे तो यहां पे हमारा तीन का एक आ कि एक सीधा दागा अपनी तरफ चाली से बड़े फंदे सभी उल्टे इसको ऐसे ही बनाते हुए पूरा कर लेंगे अब दागा अपनी तरफ और ये लाश्ट के दो फंदे देखे फ्रेंज ये हमारी दस मिसलाई थी अब आ गए हम ग्यार मिसलाई पर सेधी तरफ अब फिर ऐसे ही करेंगे ये फंदा सीधा दागा पिछे रखेंगे एक फंदा सीधा एक उल्टा इसका दो का एक करतेंगे ऐसे फंदे को पलटते हुए हैं ऐसे फिर ये फंदा सीधा धागा आगे करेंगे फर्स्ट फंदे के जो सीधा फंदा है इसके साथ में जो जाली का फंदा इसको सिंगल ही बनाएंगे हर सलाई में फिर धागा आगे करेंगे फिर दो का एक सबी फंदों को दो का एक करते हुए जा दागा आगे फिर से दो का एक दागा आगे फिर से दो का एक जाले डालते हुए फिर दागा आगे एक सीधा एक जाले डालते हुए दो का एक बनाएंगे फिर से दागा आगे जाले डालते हुए दो फंदो का एक बना देंगे फिर दागा आगे करेंगे लास्ट का फंदा सी धा, फिर यहाँ पे हम तीन काई करेंगे तो यह बीच में तीन फंदे ही बच गएं, यह हमारी ग्यारमिस लाई है, अब इस पहले दो फंदों को इस नीडल पे लेंगे और फंदों को ऐसे प्लट लेंगे, बीच वाला फंदा हमारा आगे की तरफ आ जाएगा, और इनका ती इनका एक सीधा फंदा बना देगे, ये फंदा सीधा, धागा आगे करेंगे, इस फंदे पर को सिंगल बनाएंगे जाली डालते हुए, फिर धागा आगे करेंगे, अब आगे के सभी फंदे जाली डालते हुए, दो का एक करेंगे, धागा आगे करेंगे, फिर से एक जाली का एक सीधा दो का एक बनाएंगे फिर धागा आगे करेंगे ये सीधा ये जाली का इनका दो का एक करेंगे जाली डलते हुए धागा अपनी तरफ करेंगे फिर शे दो का एक जाली डलते हुए जो फंदा हमारा दो का एक होता हुँ साथ में जाली डलते हुए फुन्दा साथ साथ हमारा बढ़ता जाता है धागा आगे करांगे ये फुन्दा हमारा सीधा धागा पिछे ही रखेंगे अब यहां पर एक उंटा है एक सीधा तो दो का एक करेंगे ये last funda सीधा देखे फ्रेंट्स 11 सलाई हमारी बन चुकी है 12 सलाई हमारी पूरी सलाई यहां से उल्टी बनेगी ऐसे धागा अपनी तरफ करते हुए इसको ऐसे पूरी को उल्टा बना लेगे ये हमारी 12 सलाई बनके complete हुए देखे friends 12 सलईयों में हमारा ऐसे ये डिजाइन बन के आ जाएगा आप ऐसे प्यारा सा बोर्डर बनाके जाखिट में डालिए स्वेटर में किसी में डालिया आप बहुत ही सुन्दर डिजाइन बन के आएगा देखे फ्रेंट्स अगर आपको मेरा ये स्केलप बोर्डर जिक जद बोर्डर पसंद आया हो मेरी वीडियो पसंद आया हो मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लेज वीडियो को लाइक कीजिएगा friends group में share कीज़ेगा और comment करके बताइगा कि आपको मेरा ये design कैसा लगा चैनल को subscribe कीज़े और bell icon को press कीज़े Thank you